वीडियो पर अबैद बसूली का अर्व लगाते हुए ग्राम परधान सड़क पर उतर आये उन्होंने अपनी मांगों के समर्धन में गुसाई गंज में अनिश्चित कालीन धरना शुरू कर दिया ग्राम परधानों को कहना है कि जब भी वे अपने छेतर के विकास कार्यों को लेकर खंड विकास अधिकारी के कार्या ले जाते हैं तो उनसे हर काम के बदले में पैसे की मांग की जाती है जिसकी बज़े से विकास कार्य भी प्रभावित हो रहे हैं इस समस्या को ले पर उन्होंने उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री को कुछ दिन पहले एक ग्यापन भेज कर अपनी समस्याओं से अबगद भी कराया था लेकिन कोई कारवाही नहीं रोपाई जिसकी वज़ा से उन्हें आंदोलन को मजबूर होना पड़ा है अखिल भारतिय प्रदान संगठन के जिलाद्यक्ष ने बताया कि जब तक उनकी मांगे पूरी नहीं हो जाती तब तक अनिश्चित काली इन धरना जारी रहेगा इस दोरान संगठन से जुड़े दरजनों ग्राम प्रदान और संगठन के पदाधिकारी मौजूद रहे आज भी कोई कालवाई नहीं हुई मजबूर होकर कि आज प्रदान संग क्या धरने पर बैठा और तब तक बैठा रहेगा जब तक इसके खिलाप कालवाई नहीं हो जाती है जी आप रहेगा वीडियो के खिलाप हम धरने में सहमत है गराम सभा कासिम प्रभिरुवा परदान असोक कुमार वर्मा परदान संग महामंत्री बलागोचाई गड़ यह थे हमारे साथ में प्रदान संगटन से जुड़े हुए तमाम सदत से और प्रदान गड़ जिन्होंने बताया कि बीडियो को लेकर के काफी कुछ सिकायते हैं और यहाँ पे इन्होंने मुखमंत्री जी को गयापन भी दिया था अभी तक इनके उपर कोई कारवाई नहीं हो पाई है तो देखिए अभी इन लोगों का अनिस्चित कालिन धर्णा है और यह इनकी मागों को लेकर के कत्तक सरकार गंबीर होती है गोसाइंगन से एबी पियस नियूस से ब्रजेश कैमरामें दिवराज के साथ